जय हिंद, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो का टॉपिक है कि काउंसलिंग क्या होता है और गवर्नमेंट कॉलेज किसको मिलता है और किसे मिलेगा, ठीक है। इस बार उस विषय पर हम लोग आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो जितने भी स्टूडेंट्स ने शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं दी हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद हमारी ओर से। आज मैं कोई भी लाइव सेशन नहीं कर पाया, कोई भी वीडियो नहीं कर पाया व्यवस्थ व्यस्तता के कारण, और बहुत सारे आप लोगों के मैसेजेस का व्हाट्सअप पे आप लोगों ने क्वेश्चंस भेजा था उसका रिप्लाई भी नहीं कर पाया, क्योंकि इतने ज़्यादा मैसेजेस आ गए थे, लगभग एक से डेढ़ हज़ार से अधिक मैसेज हैं जिसको रिप्लाई करना आ, किसी के भी एक इंसान के बस की बात नहीं है। इसके लिए मैंने अब टीमें लगा रखी हैं, तीन चार लोग काम कर रहे हैं उस पर आपकी हेल्प करेंगे, और अभी से लेकर के लाइव हेल्प हेल्प डेस्क काम करेगा आपका जब तक आपका कॉलेज नहीं अलॉट हो जाता, यानी कि काउंसलिंग जब तक आपकी ओवर नहीं हो जाती है तब तक वो लाइव हेल्प डेस्क जो है सक्रिय रहेगा, एक्टिव रहेगा, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करेंगे और सबसे पहले जानेंगे कि काउंसलिंग क्या होता है। काउंसलिंग आपकी एक प्रक्रिया है, एक प्रोसेस है जिसमें आपको अपने पसंद की कॉलेज चॉइस करनी होती है। मतलब आपको जो कॉलेज, जो ब्रांच अच्छा लगता है वही चॉइस करना होता है काउंसलिंग में। और अगर आपका रैंक, आपका मार्क्स, ठीक है, और अगर कोई आपको रिजर्वेशन है, इन सभी चीज़ों को मिला करके अगर आप एलिजिबल हैं उस कॉलेज के, उस ब्रांच के लिए, तब आपको वो कॉलेज अलॉट किया जाता है। अन्यथा की दशा में आपको आगे की राउंड में जो है यहाँ पर भेज दिया जाता है काउंसलिंग में, ठीक है। अब देखिए बात यहाँ ये आती है सबसे मेन कि बच्चे पूछते हैं कि मेरा इतना नंबर है तो हमको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा कि नहीं, हमको इतना नंबर है गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा कि नहीं, दो सौ पचास है, दो सौ साठ है, तीन सौ है। तो मैंने क्या कहा था आपको स्टार्टिंग में ही जब मैं तैयारी करा रहा था, तो मैंने कहा था कि पचास क्वेश्चन आएगा, पचास क्वेश्चन करना, गलत मत करना कोई भी। क्यों? क्योंकि रैंक डिक्री रैंक जो है आपका इंक्रीज करेगा, बढ़ेगा रैंक, और रैंक जितना ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा आपकी दिक्कतें बढ़ती जाएंगे। इसका मीनिंग आप लोग समझते हैं, इसका मीनिंग क्या है कि आपका एडमिशन डिपेंड करता है आपके रैंक पे। अगर आपका रैंक अच्छा है तो आपको एडमिशन मिलेगा, रैंक अच्छा नहीं है तो गवर्नमेंट कॉलेज बहुत कम चांस है मिलने के, या ना के बराबर कह सकते हैं, ठीक है। अब देखिए एनालिटिक्स या डाटा पे थोड़ा हम बात करेंगे। टोटल गवर्नमेंट सीटें लगभग छियालीस हज़ार के अप्रॉक्सीमेट हैं, एग्जैक्ट नहीं बता रहा हूँ, कुछ कम है। छियालीस हज़ार सीटें मैं मान रहा हूँ अप्रॉक्सीमेट में कि टोटल आपका यूपी में छियालीस हज़ार सीटें हैं सभी ब्रांच को मिला करके, ठीक है। अब छियालीस हज़ार सीटों में आपका ये गवर्नमेंट और एडेड दोनों मिला करके, गवर्नमेंट प्लस एडेड, ठीक है, गवर्नमेंट और एडेड दोनों मिला करके मात्र छियालीस हज़ार सीटें हैं।
जो आपकी काउंसलिंग होती है, पिछले साल से तो दस दस राउंड काउंसलिंग हो रही है, ग्यारह ग्यारह राउंड में, लेकिन उसमें जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड राउंड की काउंसलिंग होती है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड राउंड की जो काउंसलिंग होती है, यही सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड राउंड की ही काउंसलिंग सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इसके अलावा कोई और काउंसलिंग का राउंड जो है आपके लिए कोई मायने रखता है उसमें। इसके अलावा जो आपकी राउंड में काउंसलिंग होगी ना, उसमें यह भी हो सकता है कि जिन बच्चे ने एग्जाम नहीं दिया है वो भी काउंसलिंग करा सकते हैं, ठीक है। अब बच्चे कहते हैं कि कट ऑफ कितना बनेगा। कट ऑफ का मतलब कुछ नहीं होता है यूपी पॉलिटेक्निक के जो है काउंसलिंग के सिस्टम में। कट ऑफ 80 नंबर है तो इसका क्या मतलब है कि 80 नंबर वाले को भी कॉलेज मिलेगा, गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलेगा, किसी भी कीमत पे नहीं मिलेगा, क्योंकि उसका रैंक काफ़ी ज़्यादा है। अगर मैं आपसे पूछूं कि बीस हज़ार वाले रैंक को पहले एडमिशन देना चाहिए या फिर चालीस हज़ार वाले रैंक को, तो आप कहेंगे कि बीस हज़ार जिसका रैंक है उसको पहले एडमिशन दिया जाएगा, अगर उसके पास कोई रिजर्वेशन कोटा नहीं है तब, ठीक है। तो यहाँ पे रैंक ज़्यादा मैटर करता है और छियालीस हज़ार टोटल सीटें हैं। पहले राउंड में, फर्स्ट राउंड में सबसे पहले दस हज़ार बच्चों को, टेन के स्टूडेंट्स को एडमिशन दिया जाता है, यानी एक से लेकर के दस हज़ार रैंक, मतलब कि दस हज़ार रैंक तक जितने बच्चों का रैंक होता है, सबसे पहले राउंड में इनको सभी कॉलेज अलॉट कर दिए जाते हैं। उसके बाद आता है नंबर आपका सेकंड राउंड में बीस हज़ार रैंक से लेकर के तीस या चालीस हज़ार तक का, ठीक है। और सबसे लास्ट यानी कि थर्ड राउंड काउंसलिंग में उसके बाद आपका जो छः हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार सीटें बची रहती हैं, ठीक है, तो उसमें जो है सीटों को फिल किया जाता है बच्चों का एडमिशन लेकर के, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीन राउंड होती हैं और इसी में आपका सभी बच्चों का एडमिशन हो जाता है। यहाँ पे एक बात का आपको ध्यान देना है कि आप कभी भी गलती से भी यहाँ पर एक भी प्राइवेट कॉलेज चॉइस नहीं होना चाहिए, लॉक नहीं होना चाहिए। अगर आपने गलती से भी कोई प्राइवेट कॉलेज लॉक कर दिया अपने काउंसलिंग में, तो पूरे 10 राउंड क्या 20 राउंड भी अगर होंगे तो आपको कोई गवर्नमेंट या एडेड कॉलेज नहीं अलॉट हो सकता है, चाहे आप कितना भी अच्छा नंबर लाए हो, कितना भी अच्छा रैंक लाए हो, क्योंकि jeecup का जो काउंसलिंग सिस्टम है, जो काउंसलिंग सॉफ्टवेयर है, वो ऐसे ही फिक्स किया गया है कि कोई कितना भी बढ़िया रैंक वाला हो, अगर अपने रैंक से कम रैंक वाले कॉलेज को एक बार सिलेक्ट कर लेता है और उसके लिए काउंसलिंग करा लेता है और उसको गलती से वो अलॉट हो गई, और अलॉट तो होगी क्योंकि आपका जो योग्यता है उसके लिए एकदम प्रॉपर फिट बैठ रहा है, तो उसमें अगर अलॉट हो गया तो वो कभी चेंज नहीं होगा, कभी भी दूसरा कॉलेज या ट्रेड आपको जो है वहाँ पर नहीं मिलने वाला है, अलॉट नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आपको क्या ध्यान देना है, सबसे पहले ही राउंड से सबसे इंपॉर्टेंट बात कि गलती से भी प्राइवेट कॉलेज लॉक मत करना, अगर हुआ तो नहीं मिलेगा कॉलेज कोई भी, वही ट्रेड वही कॉलेज हमेशा आपको हर राउंड में अलॉट कर देगा बार बार, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब कोई बच्चा 200-250 नंबर लाया है और अच्छी रैंक भी उसकी आ जाती है, ठीक है, और या फिर 50,000 तक 60,000 तक रैंक अगर आ भी जाती है और वो चाहता है कि वो रिस्क ना ले और पहले दूसरे तीसरे राउंड में ही उसको गवर्नमेंट कॉलेज जो है अलॉट कर दिया जाए, तो रैंक आते ही आप मेरे पर्सनल व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करेंगे, ठीक है, और आपको हमारे जो काउंसलिंग एक्सपर्ट यानी कि एग्जीक्यूटिव्स हैं उनके द्वारा कॉल फॉरवर्ड किया जाएगा। डायरेक्ट आपसे कॉल और व्हाट्सएप पे उनकी कांटेक्ट होगी और डायरेक्टली आपका बिना पैसा लिए फ्री में आपकी काउंसलिंग कराएंगे। आपका जो भी फॉर्म वगैरह फिल करना होगा वो आप फिल करेंगे और जो कॉलेज वगैरह सिलेक्ट करवाना होगा वो करवाएंगे और आपको कॉलेज अलॉट करवा करके दिया जाएगा। यहाँ तक आपकी हेल्प की जाएगी, क्योंकि मैंने बोला था कि केवल स्टडी में ही नहीं आपका काउंसलिंग तक मैं साथ दूंगा, ठीक है। तो इन सभी बातों का आप ध्यान रखिएगा और काउंसलिंग में अगर आपको ज़रूरत लगती है कि मुझे याद करना चाहिए तो आप एकदम निश्चिंत होकर बेफिक्र होकर आपको मेरे आपके पास मेरा इंस्टाग्राम आईडी है sonuy450, ठीक है, आप मुझे डीएम कर सकते हैं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। 450 ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। व्हाट्सअप नंबर अगर आप लेना चाहते हैं तो वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से व्हाट्सअप नंबर ले लीजिए। आप Telegram Group में ऐड हो सकते हैं और कोई भी टिप्स और ट्रिक्स चाहिए तो आप मुझे बेझिझक कांटेक्ट कर सकते हैं। हालांकि बहुत ज़्यादा अगर मैसेजेस आ जाते हैं तो रिप्लाई देने में थोड़ी देर होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके पास रिप्लाई नहीं जाएगा, रिप्लाई जाएगा ज़रूर। हो सकता है आप आज मैसेज कर रहे हैं, मेरे पास एक डेढ़ हज़ार मैसेजेस हैं तो थोड़ा सा डिले हो सकता है टाइम में, ठीक है। बाकी आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट किसी और लाइव सेशन के साथ या फिर वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, यही हमारी शुभकामनाएं हैं। जय हिंद।